हेलो फ्रेंज आज मैं आपके लाया हूं अगरूं की सॉल्ड एसाइमेंट 2020-2021 सेशन के लिए और आज की हमारे एसाइमेंट है हिंदी बाशर संप्रेशन कोशल भीशे की जिसका कोड है भीएच डील ए एक तीन साथ इसी तरह कि मैंने एक लास टाइम भी अप्लोड की थी जिसका नाम था हिंदी बाशर और संप्रेशन तो आपके दोनों के दोनों सेट डिफेंट है तो ऐसा मत करना कि दो दोनओं को एक जेसे समझना आपके दोनों सर्य ठेटट है तो आपने देखना है कि जो आपने कौन सा सर्जेक्ट आपने सेलेक्ट किया राया आपकी जब आपने फॉर्म बढ़ा हो गे उन्होंका उसटाइम तो स्र्जेक्ट जूरो जरूर चेकरनाван खालतार है कि आपका हिंदी पाशा और सब्रेशन है यह फिर हिंदी पाशा सब्रेशन कौशल है जो स्ब्जयक ने से ने वो सब्जेक कोड तो अब हमेशा हंब सब्जक्च कर राएगा 파टिक्ला स्ब्जक्च के रिए टो इगनु में हमेशा सब्ज натो देखो और मैंने एक प्लेइलिस नई है इगनू सॉवर्ड असाइमेंट 2020-2021 के नाम से उसका लिंक मैंने डिस्विशन बॉक्स में डाल दिया है तो वहाँ से जाके आख मेरी बाकिये की इगनू की सॉवर्ड असाइमेंट 2020-2021 सेशन की देश से देख सकते हूँ और उस डिस्विशन बॉक्स में मैंने इससाइमेंट की कुशन बॉक्लेट भी इंसर्ट कर दी है उसको भी आप चेक कर सकते हूँ क्यूंकि आपको जो कॉशन के आंसर करने से पहले आपको कॉशन बॉक्लेट को पर अटैश करना पड़ता है उसमें सिर्फ आपको जहां पर क खंडगर, खंडगर, तो सिर्फ अपने उसी पेज का प्रिंट आउट लेना है और असाइमेंट से पहले उसको अटेश करना है, हर्द रेक्ट में आपको अटेश करना पड़ेगा, असाइमेंट से पहले, और इस असाइमेंट में आपको मैं असाइमेंट से जाज़त ये भी दाऊंगा कि कैसे आपने assignment को बनाना है और कैसे इसको submit करना है ताकि आप अच्छा score का सको assignment में और आपको ची final result बने उसमें आपको pointer अच्छा रहे और appendage आपकी अच्छी रहे तो अगर आपको मेरी assignment अच्छी लगे तो assignment को मेरी assignment को like कीजिए वीडियो को like कीजिए और मैंने target रखाए 500 likes का तो 500 likes के target को पूरा करने में लिहाट कीजिए और जो भी आपने study groups या friends है उसमें इस video को share कीजिए assignment को share कीजिए और assignment की मैंने playlist का link दिया है उसको भी share कीजिए अपने study groups में आपने friends से साथ ताकि जो भी आपके known है या फिर जो भी आपके groups में जुड़े होंगे अगर उन में से कोई इगनो से जुड़ा होगा तो वो इगनों की assignment को time से बना सके और time से submit कर सके और अगर मेरी चैनल पे आप पहली बर आये हैं तो चैनल को को और like जुरू करें और comment सेक्स में में मेरी assignment को कैसी लगी है और rating करी मेरी assignment की 10 pointer scale में में आपको आपको क्या लगता है कि 10 अवे से कितने marks की है ताकि next time मैं और improvement कर सकूँ और कोई भी suggestion हो assignment या video improvement से related वह भी आपने लाइक जुरूर करना वीडियो हो और मेरे 500 likes की तार पूरा करें मेरे help कीजिए तो इस तक आपका question paper होगा जो मैंने question paper का link discussion box में डाल दिया है वहां से जाके आप check कर सकते हूं उसमें तीन भागे आपके खंड़कर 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 तो उसका print out आप लेना है जो question book letter को तीन चार 21 तो हमेंशन कोई भी आपके assignment हो उसमें एक चीज आपने यह दिखनी कि आपका subject code सही है या नहीं तो पहले आपके subject code देखना है और उसके आपने देखना है session क्योंकि आपने session स्टार्ट हो गया है 2020-2021 तो session जुरूर देखे आपके assignment को download करने से पहले जब आप download करोगे assignment को बनाने से पहले अपने assignment भी session जुरूर देखना है कि 2020-2020 क्योंकि आपके session स्टार्ट है अगर आप 2019-2020 के assignment ना होगे तो उसके marks नहीं मिलेगे उसका कुछ वाइदा नहीं है तो session जुरूर देखे ना किसी भी year में कभी भी आप किस भी session में कि आप assignment ना रहे हो उसको जुरूर देखे तो इस assignment में आपको सारे सारे question करने है आपको जितने sessions है तो पहला भाग Faand का इसमें आपके 2 questions है इस question आपको इसमें आपके option करना है और हर एक question آپका 20 नंबर का है तो current का आपका चार्यस नंबर का section है चार्यस नंबर का भाग है तो मैंने याँ पर दोनों option में से एक एक question किया है पहले में और दूसरे में लेकिन क्योंकि इकनुम में क्या है जो previous years के assignment होती है current assignment है या फिर जो previous year के question पर है उनी से आपको final paper में final paper में questions आएंगे तो हो सकता है जैसे मैंने आपका पहले का या पहला part किया है तो हो सकता है paper में को दूसरा part आए दूसरा भाग वैसे दूसरे का मैंने पहला भाग किया है तो paper point भी उसे आपको सारे चारों चारों question त्यार करने है जो भी assignment में चाहिए option हो हो जो फाईल एक्जाम के लिए सारे सोचन करना पर फाईल में करना है और फाल हमद्गोड दूसरा भाः घंक delegate वो टोटल 40 नंबर का है और लास्ट खंडगर इसमें भी 4 questions आपको और हर एक question को 200 शुब्दों में करना है और हर एक question आपका 5 नंबर का है तो total marks इस भाग के आपके है 20 तो total assignment आपकी 100 marks की है अब कहां आपने submit करना हो और कब submit करना है तो जो student enroll होंगे जनवरी 2021 में उनकी last date है 30 April 2021 और जो student enroll होंगे जनवरी 2021 में उनकी last date है 31 October 2021 तो ये date करेगा change भी कर दे थी हो जाती है इकनू के recording जैसे April वाली date हो जाएगी March को shift अक्टूर वाली September में हो जाएगी तो ये समझ करो समझोंगी आप अपरेल में जाके submit करो ये date is change हो जाती है तो जो जुलाई वाली student है जो जुलाई 2020 वाले वो ट्राइकर इसको अपरेल में जाके इसको जनवरी 2021 में submit करो और जो जनवरी 2021 वाले student है वक्टूबर में जाके इसको जुन जुलाई 2021 में submit करो टाइम से submit करने का फायदा यह रहेगा कि क्यूंकि मैंने क्या बताया कि जो assignment कोशने हुई आपको final exam में आएगी तो टाइम से अगर आप submit करोगे तो टाइम से आपको बाप्स मिलेगी और यहीं से ही आप final web की त्यारी कर सकते हो तो टाइम से submit करना assignment को और कहां आपने submit करनी है तो जो भी आपने study center आपने choose कि होंगे जब अपना application form बना होगा तो जो भी study center वहाँ पर आपको कोडिनेटर होंगे जैसे आपके bachelor of arts के लिए different coordinator सेख किये जाते हैं bachelor of commercial के लिए different होगे bachelor of sciences के लिए different तो हर एक program के लिए आपके coordinator different होगे तो study center में जाकर आपने जानकर लेनी है कि आपके coordinator कौन है और या तो study center बता देगा आपको या वे coordinator बता देगे कि आपने assignment किस चीज में बना होगे तो जानकर आप लेनी है study center या coordinator से या assignment किस चीज में बना होगे जैसे कई जगा बोलते है कि आप assignment को file में बनाए कई जगा कहते है कि आप note book में बना हो या फिर कई जगा बोलते है कि आप एक ही file या एक ही note book में similar subject के assignment बना सकते हो तो ये सारी जानकर आपने study center से ले रहे हैं ताकि आप according to study center assignment बना होगे तो आप अच्छा score कसकते हो तो जानकर इसके अलावन को ये अगर जानकर आपने कभी भी लेने हो से किसी से इग्नुसलेटिट टॉपिक के चाहे assignments या कोई और assignment के अलावा भी तो बहुत सारी जानकर आप study center से लोग हमेशा क्योंकि study center आपको सबसे better guidelines दे सकता है किसी particular problem इग्नुम में जो भी problem आई पिर आपको जो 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 आपको आती है किसी से मत पूछो से डिरेक्ट रिजन से से contact करो या फिर आपके study center से contact करो और जो आपको फाइनल जर्ट बनेगा उसमें जो assignment के marks वह है वो 30% विटेज जर्व की और 70% विटेज होगे हमारी final exam की तो 30% विटेज बहुत जादा है तो ट्राइगर होगे आप assignment अच्छी करो और इसमें 30% में 25% के आसपास marks गेंग करो ताकि आपका pointer अच्छा बने और आपकी percentage final अच्छी बने अब यह आपकी जो assignment है यह 100 marks की है तो इसमें 35% marks passing होने के चाहिए अगर 35% से कम गेंग करोगे तो आपको 12 assignment library की next session की next year में वैज़े आपने देखा होगा जब आप school level पे assignment दोगी जैसे 10 marks के assignment आपने कभी submit की होगी अगर आपने पूरी assignment की है तो मिली जाते हैं तो means यहां पर भी आपको 100 में से 70 और 80 marks आपको मिली जाते हैं अब next में आपको यह पताओ को कैसे आपने 70 को 80 में convert करना और कैसे आपने 80 को 90 को convert करना इस कैसे आपने जाल स्कोर आप कैसे कर सकते हो अब जो भी आपने study center select कियोंगे और जनलिए आपकी या तो कोई study institute होगा तो बहाँ पर आपके आपके आसपास कोई ने कोई आपका friend या आपका known बहाँ पर regular classes ले रहे होंगे तो जो भी बहाँ पर हिंदी का subject पढ़ रहे होंगे उनसे आपने जानकर है लेनी है कि आपके जो हिंदी के से teacher है वाँपर वो किस बेसे पे नंबर write करते ह जैसे कई teachers है जो आप लेंदी लेगोगी उस बेसे पे नंबर देते हैं कई teachers जो सजाद से जाके लेगोगी उस पे इस बेसे नंबर देते हैं क्योंकि जो आपके assignment हो हिंदी के assignment लेगी हिस्ट्री के assignment हिस्ट्री के teaching के बाच जाएगी इंग्लिश के teaching के बाच जाएगी तो वो सारी जानकर है आपने regular students से लेने की किस बेसे नंबर मिलेगे क्योंकि आप according to teacher अगर को भी इसाइमेंट बनाते हो तो आप अच्छा score करते ही हो यह आपने देखा हुए आप स्कूल लेवल में या कहीं और पर अगर बबाद इसाइमेंट बनाते हो तो आप अच्छा score कर सकते हो तो जानकर नहीं ले लेना regular students से particular subject की जब आप assignment होगे तो तो अच्छा score करो assignment में अपने कोड़ी में आप कोई improvement कर सकते हो assignment में करना चाहो तो कई methods are different different तो कोई improvement आप खुद के कोड़ींग करोगे किसी भी चीज में तो वह आपके लिब हैटर रहेगा representation में करो चाहिए आप assignment में करो तो इस तरह कहीं का front page बना सकते हो word file में या फिर इस तरह की soft को भी मिल जाती है internet पे word format में या फिर पीडिया format में या फिर इस तरह की images भी मिल जाती है तो इसमें मैंने डाला है आपका enrollment number आपका नाम, app address, program code जैसे bachelor of arts, bachelor of commerce, bachelor of sciences next का regional center का नाम, आपका study center, study center का code, mobile number और email इसमें try करें mobile number और email जो ही डालना जो आपने इकनों में register की है तो इस तरह का front page आप ना सकते हो word file में अब इसमें देखो जो होगाए details आलिए जैसे आपका enrollment number है, आपका नाम है, आपका address है, program code, regional center, study center, study center code, mobile number, email तो ये सारे details आपकी बिल्कुल unique है, means आपकी detail किसी प्रेक्ट के लिए same रहेगी, किसी year के लिए same रहेगी, किसी semester के लिए same रहेगी, ये detail आपकी कभी भी change नहीं होगी, किसी प्रेक्ट में नहीं किसी year तो इससे वाइदा क्या होगा अब इसमें देखो मैंने subject name subject नहीं डाला है अगर मालों मैं subject name डालता है हिंदी बाशा संप्रेशन कोशल तो जो आप इसका print out लोगे तो उस print out को आप सिर्फ किसी subject में यूज कर सकते हो मैं उसको द्वारा यूज नहीं कर सकते हो तो try करो subject name और subject code front page में ना डालो उसके लिए एक extra page लगा दो उसमें handwritten लिख दो उसको subject name और subject code front page में try करो ऐसी detail डालो जो आपके unique रहेगी किसी भी स्रेक्ट में किसी भी year में इसका फाइदा क्या होगा अगर मालो आपने इक बार print out ले लिए है front page का उसे कि आप बहुत सारे प्रोट्षेट करा सकते हो अब आपको बता है कि print out मेंगा और प्रोट्षेट किया है less costly है तो में सब्सक्राइब करें कि आप सेविंग हो जाएगी यहां से सेविंग कर सकते हो अगर सेविंग नहीं करने तो आप सब्जेक्ट नेम डाल सकते हो उसमें पर सेविंग के लिए ट्राइग रहोगी फ्रेंट बेज में सब्जेक्ट नेम और सब्जेक्ट कोड नाट अब इसके बहुत सारे प्रोट्षेट लालो और जब आप असेमेंट समीट करोगे और जब आपको असेमेंट बापीस मिलेगी तो आपको फ्रेंट पेज में को टाइब करके अन Steve झाल इसको की अम एक करना है तो पहले होंका का इटाईच करना जो सामने दीख रहे हीँग इस तरह जो है उसके आपने डॉडe इंटिक कार्ड छो अब ऑन्नों से मिला होगा इस अANGसे अटिकाग कम बसर ही नहीं है अटाइच करना लेकर अंग हैक्श करोगे अगर मालों कोई भी आपने डिजेल की फ्रंट में फ्रंट फेज में अपलोड कर दी है तो आपके जो टीजर्ट करेंगे सब्सक्राइब करेंगे साइमेंट को तो वह आपके अडेंटी कार से उसको परिफे कर सकते हैं कि कोई डिजेल ठीक है यह नहीं यह फिक कर करेंगे आपके असायमेंट की तो पेहला अपका यह फ्रंट पेज फिर आपका ऐडी कार्ड और थर्द आपने एटाज करेंगें अश्न पेपर जाहबर पर कॉशक्चंस होगे आपके अस्लायमेंट करना बनी dziि पैसिउत में डाल के चारगा वालेज फेस्बदीय सबाता वही आपने प्रिंट आउट करना है तो अगर मालों सेटी सेंटर भी बोलते हैं कि आप पर एकी फाइल या फिर एकी ऊड दूट को में पिर दूश्या सीम सीमे की लिस्सेया सेमे कवेपर फिर तेसीया समय को कुशन सेपर फिर दills के मेंस अपका फ्रेंट पेज और एकान दूट को द चाहे हैًAs किसी भी टाइम कोड़ेट कर लो चाहे और जब आपस में लेकि तो next year किसी और subject में यूज़ कर सकते हो तो ट्राइग में subject name subject code ना डाओ तो यहां से आपका पहला question स्टार्ट हो रहा है खंड कर तो इसमें सारे question करने आपको तो पहला दूसरे question option था अथवा कर गए प्रशन है तो मैंने यहां पर एक ही किया है लेकिन फाम्ल पेपर के लिए आपके करना दोनों को पढ़ना क्योंकि घो geme सब्सक्राइवाल कुशन है दूसरे वारा जै तो फाइनल एक्याम के लिए आप दोनों को पढ़ना और जैसे यहां पर लिंग खंड कर निमलिक प्रशन को सास्तों शब्दों में करो तो सास्तों शब्दों वाल चाल मत लिखना तो खंड कर पहला गश्ण का नाम प्रशन और उत्तर और जो के लिए उत्तर के लिए उत्तर के लिए यूज करना इससे आपके क्या हुज है कि बैटर रिप्रेशन रही है और फाइनल एक्जाम भी आप हमेशा ऐसे किया करो तो सेम परेशन यूज करना जया आठें दे रहे हो यफिल रिख रहे हो बौल्टिक पॉर्षन रहे हो और जिसमें पहरा गश्ण है क्या सब्सक्राइब करो पूरे कुश्ण को पढ़ो है क्या है और उसको इसको कंपाईल पूरे क्या है अपने शब्दों में करें दाला है उसको अपने शब्दों में लिखो और इससे या फाय भाइधा भाति होगा यलिए तो में लिखा हो। और सेकेंड आपको सेमेड़ की नॉलइज भी होगी कियोंगे आपने जब खुद जो कट किया होता है फिर आपको बाकी का पता होता है कुछ भी आप खुद इंग्रूमेंट किसी भी चीज में करते हो वो आपको आप वहेशा याद रहती है और थर्ड अपक्योंकि आपने अपने शब्दों में लिखा होगा तो आपके सेमेड़ बेची बनती है और थर्ड इससे आपकी फाइनल वेट की त्यारी भी यहीं से हो जाएगी नीज में कि अपने पुरा प्टों कोशन पढ़ा होगा और आप से सद़्डी होगा और फिसको लिखा होगा तो यहीं से आपके फाइनल वेट की त्यारी भी हो जाएगगी अधिकर हमेशा ट्राइक रहे कर हो जों फ array जमस्य से पूरूरे कॉशन को पढ़ऊ उसका जो आपको रित्य मिनिमर पॉइंट्स उनको यह आपने लिखना है तो असाइमेंट भी अच्छी बनेगी असाइमें की नॉलज़ भी होगी और यह ज़िए आपकी फानल भीव की त्यारी भी हो जागी और टाइम से जब आप समेट करोगे जब आपको टाइमें से अपने चुनिंदा पॉइंट्स में लिखा होगा तो जो उसको द्वारा पढ़ोगे तो इसलिया आप उसको गेन कर सकते हो फानल एक्जाम के लिए तो हरे कॉशन को पहले अराम से पढ़ना पूरे-पूरे कॉशन को और अपने शब्दों में करना तो अगर कुछ क्रेक्शन है वह यार कॉमेंट्स एक्शन में मुझे बता देना ताकि बाकी किस रोडन इसको क्रेक्ट कर सके तो इसमें वीडियो आपके लेंथी बनेगी काफी क्योंकि काफी ज्यादा कोशन इसे पहले दो कोशन साथ सुशब्दों के अगले चार कोशन आपको तीन करतरा को वीडियों का वीडियों क्फी क… वि ये जखर सुश्ब्दों हैं तो सुमिश्न में बता चूका हो और स्मिशन इसको काफकी असाइम्हें कि सामने आप पूरी देखना लेंधी असामेंट है लेकिन इसमें content भी है क्योंकि इसमें नोलज में आपको बता दिये कि कैसे समिट करना है कब समिट करना है वो सारी जान करीमें दे दी आपको तो पूरी असामेंट को देखो और अगर मेरे आपको उच्छे लगें तो असामेंट को लाइट किजिए और मेरे 500 लाइक के तार्गिट को पूर अगर मेरे हैं और अगर चैनल पर पहली वराए तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बैल ऐकुम को प्रेस करो और assignment की playlist को assignment को अपने friends से share करो जो भी study group से बावर शेयर करो ताकि बागी के भी time system कर सके और कोई improvement आप अपने कोड़ इंप्रस्टियों नबर गेन करने लिए वो भी आपके लिए बैटर रहेगा आपने कभी स्कूल लेवल पर assignment रहेगी तो आपको पता है कि स्कूल लेवल पर अपने कोड़िंग तो वो भी बैटर रहे आपके लिए आपके लिए ल्याओर आपके लिए आपके लिए आपके लिए झाल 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 यहां से आपका दूसरा कुशन झाल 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 मैं झाल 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 तो यहां पर आपकी assignment complete होती है, हमारे assignment complete होती है, तो अगर आपको यह assignment अच्छी लगी हो, तो assignment को like कीजिए, वीडियो को like कीजिए, और मेरे 500 likes के target को पूरा आपके अच्छी लाइध करो अच्छी लाइध का यहां वाखा कीजिए, और जो assignment की playlist मैंने डिस्क्राइध बॉक्स में डाली है, उसको share कीजिए अपने friends के साथ, जो भी आपके study groups है, ताकि वह जो भी आपके knowns है, वह यह एकनो की assignment time से submit कर सके, time से map से बना सके, और अगर मे किनों से related assignments upload करूं उसकी notification आपको जल से जल मिल सके हैं और comment section में आपने मुझे बताना है कि मेरी assignment आप कैसी लगी कोभी suggestion हो video improvement से related assignment improvement से related तो भी आपने जुरूर बताना है और 10 point scale में rating करनी मेरी assignment की यह आपको लगता है कि 10 में से कितनी है और जब आपको assignment submission के लाद बापिस मिलेगी तो आपने मुझे बताना है तर ट्राइगा ने इसको बताने की कि आपको 100 में से कितने marks मिल टीशर्स ने फ्रोइट किया है ताकि next time मैं और improvement कर सको assignment में next session में next year में ताकि आपको improved और improved assignment मिले और आप और अच्छा score कर सको assignment में तो assignment को time से बना देना और time से उसको submit भी कर देना ताकि time से बापिस मिलेगी और इस assignment को पढ़के आप final paper की त्यारी भी कर सकते हो तो जो options वाले question रहेगे थे उनको भी कर लेना हस्टे final paper के लिए क्योंकि वह वाले question है तो मिलते हैं भी next assignment में धन्यवाद कर दो कर दो तो